आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो से लिएशन पाओ डाउनलोड नाओ अब जो मेरा Question है कहा रहा है Consider two arrangements of an identical resistor one in parallel and the other in series तो अरेंजमेंट अजीम करो n identical registers है n registers है ठीक है एक side है एक जो अपने case बनाया है वो है सारी registration parallel में है एक case में सारे registration series है ठीक है तो parallel आए resistance कुछ ऐसे देखेंगे कि मानलो और उनका registration है तो और ऊचलते जाएंगे पूरे ईंट ये टोटल जब म र थीकर और सिमिलरली सिरीज़ ना नहले जब टाएगा एक केस में हमने सारे पैरलेल में ले लिए तो अब यह दो अर्रेंजमेंट हो गया अब दोनों अर्रेंजमेंट हूं क्या है अपना बैटरी से कर दिया सेमगे पीड़ल्ट की छब्राइल कर देश्कों भी क्वाटरी से गया थीक है अब आये कहे रहा है तो अब पूछ रहा है कि इस वाले केस में जो पावर डिसिपेटेटेड़ होगी पीपी माल लेते हैं तो अब आपन से पूछ रहा है पीपी यह हमको होगा तो पावर का फॉर्मला क्या होता है अगर constant voltage है तो power का formula होता है V square by R equivalent लिख दो तो यहां से power मिल जाएगी तो दोनों के cases में हम R equivalent find कर लेते हैं तो यह जब parallel में है तो parallel में R equivalent का formula क्या होता है 1 by R equivalent क्या होता है 1 by R1 plus 1 by R1 क्या है R plus 1 by R2 R2 क्या है R plus 1 by R3 R3 क्या है R यह सारे हो जाएंगे total N है यह सब मिलाके N है तो इनको क्या लग सकते है N by R equal to 1 by R equivalent तो यहां से मेरा R equivalent क्या आगया R by N ठीक है तो potential जो इस system में लगा है वह V ही लगा है तो यहां पर V equivalent की जाएगा और R equivalent की जाएगा R by N आजाएगा तो यहां से मेरा पीपी मेरा डारेक्ट आ रहा है V square by R equivalent क्या है R by N तो N V square by R ठीक है अच्छा अब series वारे में R equivalent क्या होता है होता है R1 R1 के है R plus R2 R2 के है R plus R3 R3 के है R plus ऐसे चलता जाएगा N तक प्लस R N थुआला मतलब N तक तो यह सब मिला के N है तो जब N वार R को add करेंगे तो R equivalent क्या आजाएगा तो आजाएगा N into R तो यहां से जो power dissipation डारेक्ट ली आजाएगा मतलब PS हो आजाएगा V square by N into R अब उपन से पूछ क्या रहा था PP by PS मतलब power dissipated in parallel combination divided by power dissipated in series combination तो PP by PS मेरा आजाएगा N V square by R यह PP हो गया divided by PS तो PS और नीचे से divide कर देते हैं into कर देते हैं 1 by divide करके अना मतलब PS divide में तो into 1 by कर देते हैं तो यहां पर V square into N into R ठीक है तो V square से V square cancel यहां पर R छोटा था यहां पर R छोटा था यहां पर R चोटा आजाएगा तो यहां पर यहां पर और R से R cancel तो यहां पर जो PP by PS जो आ रहा है मेरा क्या रहा है N square के बरावर तो यह मेरा answer आ जाएगा तो answer मेरा क्या रहा है answer मेरा आ रहा है N square के बरावर आ रहा है मेरा answer ठीक है Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर होसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सूपर